हेलो गाइस, हेलो गाइस, स्वागत है आपका एक बार फिर से इस चैनल पे। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं Bihar state power holding company limited ITI post vacancy 2021 syllabus. कहने का मतलब अभी इसका वैकेंसी का नोटिफिकेशन दोस्तों नहीं आया, जारी हुआ है, फिर भी मैं इसका सिलेबस 2018 में सिलेबस आया हुआ था उसके आधार पर मैं इस वीडियो में डिस्कस करूँगा और इसी के आधार पर ITI Post वाले के जितने भी सिलेबस का नोटिफिकेशन निकलेगा इसी के बेस का होगा, इसी का हूबहू होगा। इसलिए दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे इसके इंपॉर्टेंट सिलेबस के बारे में कि आपका सिलेबस क्या आने वाला है, इसमें कि, किस कौन कौन सा सब्जेक्ट को पढ़ना है, साथ में इसमें सैलरी डिटेल्स को भी जानेंगे कि, क्योंकि मैंने पिछले वीडियो में जब हमने आपके DFCCL और Bihar state power holding company limited के बीच में कंपेयर किया था तो एक हमारे दोस्त जो सब्सक्राइबर हैं, हाँ, कमेंट किए हैं कि सर इसमें सैलरी तीस हज़ार प्लस सैलरी मिलती है, तो इसमें कितनी सैलरी मिलती है, एक्चुअल कितनी सैलरी मिलती है और इसमें वर्क क्या होता है, इन सारी बातों को हम लोग पूर्ण रूप से इसमें आपका जानकारी देने वाला है। अगर आप वीडियो पे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें ताकि जब भी हम इस तरह की इंफॉर्मे-, इंफॉर्मेटिव वीडियो लेकर आएँ तो आपके पास नोटिफिकेशन आसानी से पहुंच जाए। दोस्तों एक बात मैं कहना चाहूँगा कि नौकर, नौकरी नोटिफिकेशंस के वेट करने से नहीं, तैयार करने से होगी दोस्तों। नौकरी ऐसा नहीं कि नोटिफिकेशंस नहीं आया सर, नहीं आया सर, हंड्रेड परसेंट नोटिफिकेशंस आएगा। हो सकता है कोविड के वजह से देर हो और इससे रिगार्डिंग हमने एक मुहिम चलाया है। अगर आप उस वीडियो को नहीं देखें तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, उस वीडियो पे जाकर देख सकते हैं और आपको ट्विटर पे जाकर आपको रिट्वीट करना है। अगर आप रिट्वीट करते हैं तो हो सकता है कि नोटिफिकेशन जल्दी जारी हो जाए। चलिए इस वीडियो में हम समझने वाले हैं सिलेबस और सैलरी डिटेल्स और सिलेक्शन प्रोसेस और ढेर सारी बातों को हम इसमें जानेंगे और 2016 में कट ऑफ कितना गया था, इन सारी बातों को भी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं दोस्तों। तो वीडियो को अंत तक देखते रहिए। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों। दोस्तों सबसे पहले हम क्वालिफिकेशंस की बात करेंगे, इसमें क्वालिफिकेशंस क्या आने वाली है ITI Post के लिए। तो क्वालिफिकेशन एंड सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में पहले जान लेते हैं। तो इसमें क्या होना चाहिए, टेक्निकल क्वालिफिकेशंस आपके पास मस्ट होना चाहिए दोस्तों। आपके पास टेक्निकल क्वालिफिकेशंस होना चाहिए। कहने का मतलब आपके पास ITI सर्टिफिकेट होना चाहिए इलेक्ट्रीशियन ट्रेड से, ओनली इलेक्ट्रीशियन ट्रेड से, इलेक्ट्रीशियन ट्रेड वाले ही इसमें अप्लाई कर सकते हैं और साथ में आपको मैट्रिक पास भी होना चाहिए। आप इलेक्ट्रीशियन ट्रेड किसी भी आप एनसीवीटी से पास हैं तो भी चलेगा, आप S, S C B T C पास हैं तो भी चलेगा दोस्तों। और इसका जो सिलेक्शन प्रोसेस होने वाला है, ध्यान से देखेंगे कि candidate selection for above post will will be made by two stages. जो आपका सिलेक्शन प्रोसेस होगा दो स्टेजेस में किया जाएगा। पहला one online written computer based test, test होगा, यानी सीबीटी होगा दोस्तों, एक ही बार एग्जाम होने वाला है। उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। अगर आपका डॉक्यूमेंट आपका सही नहीं है तो यहाँ पे आप रिजेक्ट हो सकते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे आप सबसे पहले अपना डॉक्यूमेंट चेक कर लीजिए कि आपका डॉक्यूमेंट अवेलेबल है या नहीं है, तो उसको रेडी करवा कर लीजिए और उसके बाद इसमें तैयारी में लग जाए दोस्तों। उसके बाद देखते हैं कि नेक्स्ट प्रोसेस क्या है।
नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं अब सिलेबस के ऊपर। तो जो इस, इसका एग्जाम का पैटर्न होने वाला है दोस्तों, जो इसका एग्जाम होगा, जो इसका परीक्षा हो, होने वाला है, जो इसका एग्जाम हो, एग्जाम, एग्जाम में आपका 100 मार्क्स का क्वेश्चन आएगा दोस्तों। इसमें कितने मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे? 100 मार्क्स का क्वेश्चन आएगा। इसमें 100 मार्क्स का आपका क्वेश्चंस आने वाला है। तो 100 मार्क्स में आपको इसमें टेक्निकल के पर्सन्स कितने होने वाला है, तो टेक्निकल क्वेश्चंस दोस्तों आपको 50 नंबर का टेक्निकल क्वेश्चंस होगा। इसमें 50 नंबर का टेक्निकल क्वेश्चंस पूछे जाएंगे जो आपके आईटीआई इलेक्ट्रीशियन ट्रेड से होंगे। साथ में आपका जो आपका 50 नंबर के क्वेश्चंस होंगे उसमें आपका general reasoning, math, science, Hindi, GK और इंग्लिश भी इंक्लूड है। अब जानते हैं कि कौन-कौन सब्जेक्ट के कौन-कौन चैप्टर को पढ़ना है दोस्तों। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे सिलेबस का हमने ऑलरेडी 2018 के नोटिफिकेशंस का जारी किया गया, तो उसका मैंने कटिंग यहाँ पे डाला है कि जनरल नॉलेज और क्लास टेंथ लेवल का जो जनरल नॉलेज आपका आने वाला है, तो क्लास टेंथ लेवल का जनरल नॉलेज क्या-क्या आने वाला है इसको देख लीजिए। इसमें देख सकते हैं कि क्लास टेंथ का करेंट अफेयर्स और नेशनल इंटरनेशनल करेंट अफेयर्स आएगा, नेशनल और इंटरनेशनल। साथ में इंडियन हिस्ट्री से भी क्वेश्चंस आएंगे, आपके इंडियन ज्योग्राफी से भी क्वेश्चंस आएंगे, इंडियन पॉलिटी से भी क्वेश्चंस आएंगे और साइंस और टेक्नोलॉजी से भी क्वेश्चंस आएंगे। आपका जनरल साइंस है, यहाँ पे क्वेश्चंस आएंगे। लगभग ये क्वेश्चंस आप क्या होते हैं, 10 से 12 नंबर क्वेश्चंस यहाँ से पूछे जाते हैं दोस्तों। 10 से 12 नंबर क्वेश्चंस यहाँ पूछे जाते हैं। लॉजिकल रीजनिंग आएंगे, एनालॉजी से आता है आपका, सिमिलरिटी से आता है, प्रॉब्लम से आता है, रिलेशनशिप कंसेप्ट से आता है, स्पेस विजुअलाइजेशन से आता है, अर्थमेटिक नंबर सीरीज और अर्थमेटिक रीजनिंग से क्वेश्चन आता है। यहाँ पर भी आपका 12 नंबर का क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। साथ में जनरल हिंदी की बात करें तो यहाँ पे grammar, vocabulary, computer comprehension, fill in the blanks, error and detection, antonym, synonyms, phrase और मुहावरे, यहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। करीब यहाँ से 10 नंबर के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। साथ में जनरल इंग्लिश भी आपके 10 नंबर के क्वेश्चन, दस, 10 से 15 नंबर के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं दोस्तों। यहाँ 10 नंबर का क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ज़्यादा क्वेश्चन यानी 10, 20, बीस, बीस, चालीस, चालीस, ये क्या हुआ 44, और जो बाकी जो नंबर आपके बच गए 16 नंबर का क्वेश्चन आपके बेसिक इंग्लिश सॉरी कंप्यूटर से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, यानी 50 मार्क्स का ये टोटल क्वेश्चन, क्वेश्चन है। कौन कौन है आपका ये वाला पार्ट्स और ये वाला पार्ट्स दोनों मिलाकर 50 मार्क्स यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और बेसिक कंप्यूटर नॉलेज में आपके पास फंडामेंटल ऑफ कंप्यूटर का नॉलेज होना चाहिए, सीपीयू के बारे में जानकारी, मेमोरी के बारे में, हार्ड डिस्क के बारे में, इनपुट और आउटपुट डिवाइस के बारे में, नॉलेज ऑफ नंबर सिस्टम के बारे में जानकारी होनी चाहिए। साथ में basic concept of computer hardware और सॉफ्टवेयर के बारे में भी जानकारी होना चाहिए आपके पास। Operating system, computer language, basic knowledge of MS Office के बारे में जानकारी होना चाहिए, MS Word, Excel, PowerPoint, इन सारी बातों को आपको ध्यान में रखते हुए तैयारी करना है। Basic computer knowledge of internet का भी जानकारी होना चाहिए, web browser, email, search, search engine, web services, इन सारी बातों को आपको पढ़ना पड़ेगा। साथ में बेसिक नेटवर्क के बारे में पढ़ना है, लैन वैन और मॉडम के बारे में पढ़ना है, और कुछ आपके साइबर सिक्योरिटी के बारे में पढ़ना है, virus, malware, worm, internet security, network security और फायरवॉल के बारे में आपको जानकारी होना चाहिए। ये था पार्ट ए। पार्ट ए में क्वेश्चन पचास नंबर क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो कि आपको तैयारी करनी चाहिए। और हालांकि मैं बता बात करूं तो यहाँ पे ये जो पर्सन है लगभग सभी स्टूडेंट का सेम ही रहता है। जो लोग ग्रुप डी, एनटीपीसी, रेलवे की तैयारी करते हैं उनका ये सेम ही रहता है, उनका कंप्यूटर नॉलेज भी ठीक रहता है, आपका जनरल नॉलेज भी, आपका रीजनिंग भी सही रहता है। और बात करते हैं यहाँ पे हिंदी और इंग्लिश की बात है तो आपको यहाँ से तैयारी करने की जरूरत हो सकती है। और मेन पार्ट आ जाता है आपका जो technical paper as final year syllabus, जो आपके आईटीआई इलेक्ट्रीशियन ट्रेड में जो फाइनल ईयर सिलेबस होता है उसी से यहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं दोस्तों। इसलिए आपको टेक्निकल आईटीआई का सेकंड यानी फाइनल ईयर का इलेक्ट्रीशियन का आपका टोटल सिलेबस आपको पढ़ना पड़ेगा, अभी बारीकी से पढ़ना पड़ेगा। और इस वीडियो में हम के अंत में हम बताने वाले हैं कि कैसे इसको हम लोग तैयारी कर सकते हैं और किस वेबसाइट से जाकर कौन से बुक्स की तैयारी करेंगे, इसके बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे दोस्तों। तो सबसे पहले जानते हैं कौन कौन चैप्टर है। तो पहला चैप्टर है एसी मशीन, यानी मशीन से आपके क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। Alternator, circuit breaker, DC drive, ये सब सिलेबस है आपका। DC machine winding, domestic appliance, luminations और industrial wiring, machine and control cabinet, control panel layout, assembly और वायरिंग, ये सब आपका सिलेबस है। पावर जनरेशन है, सिंगल फेज इंडक्शन मोटर है, सिंक्रोनस मोटर है, थर्मल, हाइड्रोक्लोरिक, न्यूक्लियर, ये सब आपका सिलेबस है। साथ में नीचे देख सकते हैं कि आपका नीचे सिलेबस दिया है three phase induction motor, transformer winding, transmission of electrical power, V W F and A C drive, underground cabling. यानी आपका आईटीआई ट्रेड से यहाँ पे आपका मजबूत होना चाहिए, क्योंकि यहीं से आपका फिफ्टी परसेंट क्वेश्चन आता है दोस्तों। पचास नंबर का क्वेश्चन यहाँ से आता है और ये दोनों पार्ट से मिलकर आपका पचास नंबर क्वेश्चन आता है। तो ये तो पार्ट सबके लिए इजी होगा, सबके लिए मॉडरेट होगा, इसमें अधिकांश लड़के यहाँ से नंबर लेकर आएंगे। लेकिन यहाँ पे जो लड़का पढ़ेगा उसी के यहाँ पे नंबर आने वाला है, इसलिए आप पार्ट बी पर ध्यान रखें। जब तक पार्ट बी आपका कंप्लीट तैयारी नहीं होगा जब तक आपका स्कोर बनने वाला नहीं है दोस्तों। तो इसलिए आप पढ़ने पे विशेष ध्यान दें, वेट ना करें। जब एग्जाम, जब नोटिफिकेशंस आएगा तो अब तभी आप तैयारी कीजिएगा, तो आपसे ये तैयारी नहीं हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर सिलेबस देख सकते हैं कि इतने सारे सिलेबस दिया हुआ है दोस्तों। तो अभी से लग जाइए, नोटिफिकेशंस का वेट ना कीजिए और आप तैयारी में लग जाइए। नेक्स्ट बात करते हैं इसके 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 सैलरी डिटेल्स के ऊपर हम बात करें इसके, तो सैलरी डिटेल्स में हम बात करते हैं कि बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्होंने कमेंट किया कि सर इसमें सैलरी है तीस हज़ार प्लस सैलरी। तो मैं बता दूं आप बहुत गलत फहमी में जी रहे हो, यहाँ पे तीस हज़ार प्लस सैलरी नहीं है दोस्तों। यहाँ पे असिस्टेंट ऑपरेटर का जो आपके असिस्टेंट ऑपरेटर हैं नौ हज़ार दो से लेकर पंद्रह हज़ार बीस पाँच सौ तक आपका यहाँ पे पे स्केल चाल, चालू होता है, जो फाइनली आपको बीस से बीस से बाईस हज़ार तक ही आपको मिलता है दोस्तों। बीस से बाईस हज़ार रुपये तक ही आपको मिलता है। यहाँ पे सैलरी कोई खास नहीं है, इसलिए मैं बोला था कि आप D F C C I का फॉर्म का अप्लाई कर दीजिए, कर दीजिए, उसका लिंक नीचे दिए गए हैं, वहाँ से भी आप उसका नोटिफिकेशन डाउनलोड करके आप उसका अप्लाई कर सकते हैं। स्विच बोर्ड ऑपरेटर का आप देख सकते हैं सैलरी सेम टू सेम है। जूनियर लाइनमैन का सैलरी क्या है, सेम टू सेम है। और टेक्नीशियन ग्रेड फोर्थ का नौ हज़ार दो सौ से लेकर पंद्रह हज़ार तक ही सैलरी यहाँ पे दिया हुआ है दोस्तों। आप लोग देख सकते हैं कि सैलरी कितना यहाँ पे कम दिया हुआ है। और इसमें फॉर्म भरने का फ़ी भी जो लगने वाला है पंद्रह सौ रुपया लगना वाला है, इसलिए आपके पास अभी सुनहरा मौका है, आप D F C C I L का फॉर्म अप्लाई कर दीजिए और उसका तैयारी कर दीजिए। और उसका एग्जाम अक्टूबर में होने वाला है, इसका नोटिफिकेशन आएगा तब देखा जाएगा, फिर भी इसकी तैयारी करना है। और सबसे पहले बात करेंगे, जब आपका सिलेक्शन भी हो जाएगा तो आपके लिए आपको दो सालों का प्रोबेशन पीरियड होगा, जिसमें आपको इसमें सिखाया जाएगा। उसके बाद एज लिमिट की बात करें तो इसमें अठारह से सैंतीस वर्ष तक एज लिमिट है दोस्तों। अब बात करते हैं कि इसकी तैयारी हम लोग कैसे करें, इसकी तैयारी करने के हमारे पास स्ट्रेटजी क्या है, इसके बारे में हम लोग बात करते हैं। दोस्तों हम बात करेंगे सबसे पहले इसके प्रिपरेशंस के बारे में। तो प्रिपरेशन हम करने से पहले आपको मालूम होगा कि अगर आप एनटीपीसी के एग्जाम देने दिए हैं, अगर आप ग्रुप डी के एग्जाम देने वाले हैं तो आपका पार्ट ए आपका ऑलमोस्ट क्या होगा, तैयारी होगा। पार्ट ए लगभग सभी का तैयारी होगा। आपको पार्ट बी में टेक्निकल पर्सन की तैयारी करने की जरूरत है। तो टेक्निकल पर्सन की तैयारी कैसे करेंगे, आपको हर रोज़ एक घंटा एक एक सिलेबस लिख लीजिए, हमने सिलेबस बताया उस सिलेबस को लिख लीजिए और एक एक चैप्टर का रिवीजन करते हैं। अगर आप आईटीआई पास हैं तो बुक आईटीआई की जो बुक है उसके डिस्क्रिप्टिव पार्ट को आप पढ़िए। आपका ऑब्जेक्टिव पार्ट को पढ़ने से आपका क्वेश्चंस नहीं पकड़ाएगा। आपको अब यहाँ पे फार्मूला भी आपको देखना पड़ेगा, टोटल चीज़ देखना पड़ेगा। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को देख लीजिए, मैंने हमारे पास प्ले लिस्ट में जाकर देख सकते हैं कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कैसा आया था, उस क्वेश्चंस को देख सकते हैं, उसके हमने डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया है। आपको एक घंटा पर डे आपको टेक्निकल पार्ट पढ़ना है, रिवीजन करना है। या तो आप यूट्यूब का यूज़ कर सकते हैं, बहुत सारे ऐसे टीचर्स हैं जो आपको आईटीआई इलेक्ट्रीशियन की तैयारी कराते हैं। साथ में इस चैनल पर भी आईटीआई इलेक्ट्रीशियन की तैयारी कराया जाता है, आप हमारे प्ले लिस्ट में जाकर उसको देख सकते हो दोस्तों। साथ में बहुत सारे चैनल हैं, जैसे कि आपको बता दूं रमन सर का जो चैनल है, जिन्होंने बहुत ही आईटीआई इलेक्ट्रीशियन के लिए स्पेशली कोर्स रखा है, जो कि इसका फ्री कोर्स लगा रखा है, उसका कोई पैसा पेड नहीं करा, वहाँ पर आप वहाँ से तैयारी कर सकते हो दोस्तों। तो आपको तैयारी करने के लिए अभी से ही लग जाओ, क्योंकि अभी से नहीं लगोगे तो आपका तैयारी नहीं होने वाली है। अब फाइनली बात करेंगे प्रीवियस ईयर कटअप की बात करें तो प्रीवियस ईयर कटअप की बात करें हम, प्रीवियस ईयर कटअप की बात करें दोस्तों, तो प्रीवियस ईयर कटअप आपके कैटेगरी वाइज गया था, यानी फीमेल के लिए अलग कटअप गया था, मेल के लिए अलग कटअप गया था और फिजिकल हैंडीकैप कैप है उनके लिए अलग कटअप गया है। तो ओवरऑल अगर आप फिजिकल हैंडीकैप नहीं है, अगर आप स्पेशल कैटेगरीज में नहीं बिलोंग करते हैं, तो मिनिमम आपको स्कोर करना पड़ेगा नेक्स्ट जो एग्जाम आने वाला है आपका स्कोर होना चाहिए कम से कम 78 प्लस। अगर स्कोर होगा 78 प्लस अगर स्कोर लाते हैं तो मान सकते हैं कि सिलेक्शन होगा, लेकिन आपको टारगेट रखना है कि मेरा नंबर कितना है, 85 प्लस आए। 85 प्लस आएगा तभी आपका सिलेक्शन होने के चांसेज है, अन्यथा कोई चांसेस नहीं है दोस्तों। क्योंकि यहाँ पे फीमेल का रिजर्वेशन 35% कर दिया जाता है। अगर फीमेल, फीमेल का 8 नंबर भी आता है और ये 35% में सीट खाली है तो उसका सिलेक्शन यहाँ पे पिछली साल किया गया है। आपको नहीं मालूम है तो हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में बहुत सारा वीडियो है, इस पर आप उस वीडियो को देख सकते हैं कि यहाँ पे पै-, महिलाओं के लिए बहुत ही विशेष छूट दिया गया है, इसलिए आपको 85% तो आपको लाना अनिवार्य है। ठीक है दोस्तों, और, ए, नेक्स्ट वीडियो में हम आपको बात करेंगे DFCCIL का, ए, सिलेबस के बारे में। अगर उससे रिलेटेड सिलेबस हमने वीडियो बना दिया है, हालांकि इसको विस्तृत रूप से नेक्स्ट वीडियो में लेकर आएंगे। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को लाइक कर दो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।